ओम नमाश शिवाई शिव सबके सहाई दुरलब सामगरी की एक और वीडियो में आपका स्वागत है दुरलब सामगरी की ये वीडियो बहुत खास है क्योंकि इस वीडियो में आपको एक ऐसा प्रेम मंत्र दिया जा रहा है इस मंत्र को जिसने भी जाब किया है या जो भी सच्चे मन से जाब करेगा उसका काम अवश्य बनता है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता आप चाहे भारत में हो या विदेश में यदि किसी भी व्यक्ति के साथ आपके मित्रता है या आप किसी को पाना चाहते हैं तो इस मंत्र को आप चलते फिरते बैठते किसी से बात करते हुए भी मन में जाब कर सकते हैं इस मंत्र को रोजाना जाब करने पर इसके सिद्धी हासिल हो जाती है और फिर ये मंत्र सिद्ध हो जाता है इस मंत्र को कम से कम लगातार साथ दिनों तक अवश्य जाप करना चाहिए मंत्र जाप करने की संख्या है कम से कम एक सो आठी यानि कि एक माला अवश्य जाप करें और इस मंत्र को जाब करते वक्त या जाब करने के पश्चात आप किसी भी तरह का अभद्र प्रदार्थ ना ले यानि कि मास, मीट, अंडा इन सब से आप अपने आपको कुछ समय के लिए दूर रखें जब तक आपका कारे सिद्ध ना हो जाए यह मंत्र हर किसी के लिए काम करता है हमारे पास बहुत सारी रिकॉर्डिंग्स आती हैं जिसमें से हम कुछ रिकॉर्डिंग्स आपके साथ शेयर करते हैं आपको सुनाते हैं ये तो वो recording's हैं जो हम आपको सुनाते हैं, अपी तो इसके अलावा भी ऐसी बहुत सी recording's होती हैं, जो हम आप तक share नहीं कर पाते, क्योंकि ये संख्या बहुत ज़ादा होती है, कहने का तातपर यही है कि यह जो मंत्रे दुरलब सामगली के दुवारे दिखाए जाते हैं यह वाकई में काम करते हैं चाहे आप इस पर विश्वास करें या ना करें आपका काम सिर्फ इतना है जितना आपको बता दिया जाए बस उस चीज को आप मान लीजे किन्तु परंतु अपने हिर्दय में कुछ भी इस प्रकार की चीजों को ना आने दे और आप देखेंगे कुछी समय में आपकी कारे सिद्ध होने लगेंगे इस मंत्र को साथ दिन तक लगातार करना है साथ दिन में आप कभी भी सुभर शाम कभी भी इसको जाब कर सकते हैं जाब की संख्या 108 रखिए यानि कि यदि आप सुभर 10 जाब करते हैं तो बकाया आपको रात को 12 बजे से पहले पहले जाब करना है इसी तरह से आपको 108 बार ये मंत्र रोजाना जाप करना है साथ दिनों के लिए और साथ दिनों के बाद वो जो अमुक व्यक्ती है आपका प्रेमी है या आपकी प्रेमी का या आपका साथी या आपका पती वो आपसे संपर्क ज़रूर साधेगा और आपसे बात करने की चेष्टा अवश्य करेगा देखा जाता है कि जब कोई सामने वाला वापिस से बात करने की कोशिश करता है तो हम उस वक्त उससे नाराज़गी चताते हैं ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है जब ये मंतर अपना काम करे, सामने वाल आपसे बात करने लगे या आपसे मैसेच पर बात करना चाहे तो उससे नाराज़ की ना जटाते हुए आप उन्हें उसके साथ बात कर सकते हैं और इसी तरह आपको बात करनी है जल्दिबाजी किसी भी चीज में नहीं वरनी चाहे वो मंत्र हो, साधना हो या कोई भी क्रिया हो हर किसी को उसी के प्रालब्द के अनुसार ही रिजल्ट मिलता है उसके प्रालब्द के अनुसार ही उसका परिणाम मिलता है इसलिए आपको हो सकता है एक दो दिन आगे पीछे भी लग सकता है तो आपको इसमें जल्दी बाजी नहीं करनी इस मंतर को जाब करने की विधी बिल्कुल सरल है जब भी आप एकांत में बैठें अपने इश्ट देवता की एक तस्वीर ले ले अगर इश्ट देवता की कोई तस्वीर नहीं है तो अपने मन में इश्ट देवता को एक बार याद करें और फिर इस मंतर का जाब करना शुरू करते इस मंतर को एकांत में बैठ कर जाब करने पर जादा लाब मिलता है अगर आप एकांत में नहीं बैठ सकते आपकी जौब है या किसी कारण से आप बाहर रहते हैं तो आप इसे सामानने तोर पर मन में भी जाब कर सकते हैं 108 की संक्या के बाद ये आपके लिए काम करने लगेगा लेकिन इसमें आपको 7 दिन तक लगातार काम करना है साथ दिन तक लगातार आप इसको जाब करते रहिए मंत्र मैं आपको बता देता हूँ आप सुन लीजीगा मंत्र कुछ इस प्रकार से है ओम हिरिंग श्री लक्ष्मी नारायन नमह मंत्र एक बार पुनह सुन लीजीए ओम हिरिंग श्री लक्ष्मी नारायन नमह संपूर्ण जीवन में परिवर्तन आना शुरू हो जाएगा और एक चीज़ का अवश्य ध्यान रखें कि हर किसी को रिजल्ट एक समय पर नहीं मिलेगा किसी को पहले और किसी को बाद में भी मिल सकता है ये वो मंत्र है जो हर किसी के लिए काम करता है चाहे आप कहीं पर भी ह चाहे आप पुरुष हों चाहे एक माँ अपने बच्चे के लिए करे या कोई साथी अपने प्रेमी के FOR ये हर किसी के लिए कारी करता है और सिद्ध मंत्र की तरह ही ये भी आपको परिणाम देता है मंतर जाब करते हुए किसी और विचार्ग अपने मन में न आने दे यधी ऐसा होगा तो मंत्र की शक्ति कम हो जाती है और असर होने में थोड़ा समय लग जाता है उमीद करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे और कुछ भी पूछना हो तो WhatsApp ग्रूप में शामिल हो सकते हैं हमारा नंबर है 9896153833 इस पर आप WhatsApp के ग्रूप में शामिल हो जाएए और कमेंट सेक्शन में जरूर अगर कुछ पूछना चाहते हैं तो पूछे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें वीडियो को लाइक करें और जो भी आप पूछना चाहते हैं कमेंट सेक्शन के माध्यम से पूछ सकते हैं और अंत में सिर्फ इतना कहूंगा कि उमा कहूं मैं अनुभव अपना सत हरी भजन जगत सब सबना ओम नमाश्यवाई